हेलो प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आज का वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, आज का वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं क्लास नाइन्थ का गणित का वर्कशीट नंबर ट्वेंटी के बारे में। और ये जो वर्कशीट है तेईस आठ दो हज़ार इक्कीस की होने वाली है और ये जो वर्कशीट है इसमें दो चर वाले रैखिक समीकरण के हल के बारे में पढ़ना है। तो देखो, रैखिक समीकरण जो होता है बच्चों दो तरह का होता है, एक चर वाले रैखिक समीकरण और दो चर वाले रैखिक समीकरण। एक चर मतलब क्या हो, एक ही वैल्यू हमारे पास अननोन हो, मतलब एक वैल्यू का मान हम नहीं जानते। जैसे यहाँ पे ए एक्स प्लस बी है तो यहाँ पे हम एक्स की वैल्यू नहीं जानते हैं, तो ये एक चर वाले रैखिक समीकरण है। और इसका एक अद्वितीय हल होता है, मतलब एक ही हल होता है, ठीक है। अगर जो हम बात करें दो चर वाले रैखिक समीकरण, तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ A X plus B Y plus C, मतलब यहाँ पे दो वैल्यू हमारे लिए अननोन है, एक्स को भी हम नहीं जानते और वाई को भी नहीं जानते हैं, तो ये दो चर वाले रैखिक समीकरण हुआ। और जो दो चर वाले रैखिक समीकरण होता है बच्चों, उसका अपरिमित रूप से अनेक हल, मतलब उसका अनेक हल होता है, इन्फिनिटिव सोल्यूशन होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए एक उदाहरण दिया, x plus two y equal to six, इसे हल किए तो minus two y equal minus two y plus six आए, प्लस टू वाई को इधर ले आए ना, ठीक है। तब यहाँ से हम देखेंगे कि बहुत सारे वैल्यू एक्स और वाई का हो सकता है। हम जैसे जैसे वाई का वैल्यू मानेंगे वैसे वैसे एक्स का वैल्यू भी चेंज होगा। जैसे देखो वाई की वैल्यू जीरो माना ये, तो वाई के जगह पे जीरो रखेंगे तो यहाँ पे माइनस टू इंटू जीरो तो जीरो प्लस सिक्स तो सिक्स ही आएगा। अब जब वाई की वैल्यू वन माने तो माइनस टू इंटू वन तो माइनस टू प्लस सिक्स तो चार आ गया। और जब वाई की वैल्यू टू माने तो minus two into two four तो माइनस फोर प्लस सिक्स तो ये भी टू आया। तो इस तरह से अनेक हल हो सकता है, जैसे जैसे हम वाई की वैल्यू चेंज करेंगे वैसे वैसे एक्स की भी वैल्यू अलग अलग आ सकता है, ठीक है। और फिर इसी तरह से हमें क्या करना है, इसको ग्राफ पे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं हम। देखो ग्राफ पे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, इधर एक्स इधर हमारा वाई की वैल्यू हो गया, ठीक है बच्चों। और यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से हम लोग देखते जाएंगे कितना कितना वैल्यू लिए थे। देखो जब एक्स छः था वाई जीरो था, जब एक्स चार था तो वाई एक था, जब एक्स दो है तो वाई भी दो है, इस तरह से आ गया। फिर इसको हम एक सीधी लाइन से इस तरह से बना देंगे, हमेशा स्ट्रेट लाइन बनेगा, एक सीधी रेखा बनेगा। तो वही बता रहा है कि दो चर वाले रैखिक समीकरण का आलेख हमेशा सीधी होगी, रेखा पर स्थित प्रत्येक बिंदु रैखिक समीकरण का संतुष्ट करेगा। मतलब किसी भी पे भी हम एक्स और वाई की वैल्यू देखेंगे किसी भी पॉइंट को लेकर के तो हमेशा सेम आएगा। समीकरण का प्रत्येक बिंदु उसका हल होंगे, जो भी समीकरण है उसका हर एक पॉइंट जो है हर एक का उसका हल होता है ये ग्राफ, ठीक है। उसके बाद हमें चार बहुत ही बेहद आसान आसान सा प्रश्न दिया गया आज का वर्कशीट में। पहला प्रश्न है बच्चों, two x minus y equal to six एक समीकरण है, तो x के वैल्यू दो और y की वैल्यू माइनस दो, इसका हल है या नहीं? मतलब इस समीकरण का x का वैल्यू दो और y का वैल्यू माइनस दो हो सकता है या नहीं? तो हो सकता है नहीं, उसके लिए हम क्या करेंगे बच्चों, हल करके देखेंगे। उसके लिए क्या करेंगे, हल करेंगे तो यहाँ से हम देखें कि ये तो रख दिया एक्स और वाई की वैल्यू, यहाँ पे देखें समीकरण ये था, तो समीकरण में दो चीज़ होता है, L H S R H S. हल कब होगा, जब हम एल एच एस को भी हल करो और आर एच एस को भी, दोनों बराबर आए तो मतलब है। यहाँ पे हम देखें एक्स के जगह पे दो रखे थे, दो गुने दो, अब वाई के जगह पे माइनस टू। देखो एक बार माइनस है, एक बार वाई की भी वैल्यू माइनस, इसलिए माइनस फिर ब्रैकेट में माइनस टू, तो माइनस माइनस प्लस टू, तो चार प्लस दो छः आ गया। आर एच एस में भी छः था, तो L H S R H S का बराबर आ गया, L H S R H S का बराबर आ गया। तो हम लोग क्या बोलेंगे बच्चों, हम लोग ये बोल सकते हैं कि हाँ एक्स बराबर दो और वाई बराबर माइनस दो समीकरण two x minus y equal to छः का हल है, मतलब है, ठीक है। अब अगला जो प्रश्न था बच्चों, अगला जो प्रश्न है देखो वो ये दिया गया है, ये दिया गया आपको कि समीकरण y equal to five x plus two के कितने हल हो सकते हैं। तभी बताए थे कि ये दो चर वाले रैखिक समीकरण है और दो चर वाले रैखिक समीकरण का अनेक हल होता है। क्या होता है बच्चों, अनेक हल होता है। तो यही लिख देना कि समीकरण y equal to five x plus two के अपरिमित रूप से अनेक हल हो सकते हैं, अनेक हल हो सकता है, ठीक है बच्चों। उसके बाद देखो बेहद ही आसान सा प्रश्न दिया था, क्वेश्चन नंबर तीसरा। प्रश्न तीसरा जो है समीकरण five x plus p y equal to four का हल x equal to two y equal to three है, इस बार दिया हुआ हल है, तो p का मान ज्ञात करें। तो कैसे ज्ञात करेंगे बच्चों, पहले x के जगह पे उसकी वैल्यू रख देंगे, y के जगह पे उसकी वैल्यू रख देंगे। देखो जैसे हमें यहाँ पे दिया था x की वैल्यू टू और y की वैल्यू थ्री रखना था। समीकरण है five x plus p y equal to four, मतलब हमें x के जगह पे टू रखेंगे, फाइव एक्स मतलब मल्टीप्लाई में फाइव मल्टीप्लाई टू, अब पी वाई मतलब p multiply three equal to four. अब इसको हल कर देंगे बच्चों तो x की वैल्यू यहाँ से आ जाएगा, फाइव टू जा टेन लिख दिए, थ्री को पी से करेंगे three p equal to four, ये प्लस टेन है इधर आके माइनस टेन हो जाएगा, three p equal to four minus ten. तो जब माइनस टेन और प्लस फोर सोल्व करेंगे तो माइनस सिक्स आएगा, पी की वैल्यू इधर मल्टीप्लाई में तो इधर आके डिवाइड हो जाएगा, माइनस छः बटे में तीन, तो पी की वैल्यू कितना आ गया बच्चों, माइनस दो आ गया। पी की वैल्यू कितना आ गया स्टूडेंट्स, माइनस टू आ गया। तो यही था हमारा आंसर, ठीक है बच्चों। फिर आज की जो वर्कशीट का बहुत आखिरी क्वेश्चन जो है, समीकरण x plus y equal to four तथा y equal to two x का आलेख खींचिए, मतलब ग्राफ बनाना है आपको। तो देखो ग्राफ बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा बच्चों, भी हम बताए थे पहले दोनों का कम से कम तीन तीन सॉल्यूशन निकालना पड़ेगा, तीन तीन वैल्यू मान निकालेंगे। तो x plus y equal to छः, तो इसका सोल्व किए तो y की वैल्यू क्या आया, सिक्स माइनस एक्स। अब हम वैल्यू लेंगे, सबसे पहले x का वैल्यू वन मानते हैं, तो वन मानेंगे तो x के जगह पे वन रखे तो छः माइनस एक क्या आ गया, y की वैल्यू पाँच आ गया। फिर x की वैल्यू अगर जो हम टू मानते हैं तो y की वैल्यू छः माइनस दो क्या आ गया, चार आ गया। फिर x की वैल्यू अगर जो हम थ्री मानते हैं तो y की वैल्यू कितना आ गया बच्चों, तीन आ गया, ठीक है। तो इस तरह से आ गया, इस तरह से तो एक आ गया। यहाँ पे हम देखो यहाँ पे फिर हम इस तरह से डब्बे में लिख लेंगे कि x की वैल्यू क्या थी और y की वैल्यू क्या था, ठीक है बच्चों। एक्स वन था, एक्स वन था तो y कितना है, तो अगला सॉरी इसका नहीं है, इसका तो ये है, ठीक है। इस तरह से अब दूसरे समीकरण का करेंगे y equal to two x, यहाँ पे तो देखो हल डायरेक्ट हम x की वैल्यू रखते हैं, एक्स वन तो वाई टू, एक्स जीरो तो वाई भी जीरो, एक्स माइनस वन तो वाई माइनस टू, ठीक है, टू इंटू वन। आप एक्स की वैल्यू दो तीन भी ले सकते हो, तो जैसे बना ग्राफ सीधा ही बनेगा, तो इसका ये आ गया। अब आपको करना क्या है, ये दोनों पॉइंट ग्राफ पे रख के लिख देना है। हम थोड़ा देखो, हम कॉपी पे जल्दी में थोड़ा बनाने की कोशिश की है तो ग्राफ हमें नहीं मिल रहा था, इस वजह से थोड़ा लाइन इधर उधर हो रहा है। आप लोग ग्राफ पे बिल्कुल सीधा इसी तरह से वैल्यू बनाना, फिर भी हम एक आइडिया दे दिए कि देखो ये माइनस वन टू है, ठीक है, इस तरह से अलग अलग हम वैल्यू का आइडिया दे रखे हैं, आप लोग बना लोगे। ठीक है बच्चों, हमेशा सीधा लाइन बनेगा, जहाँ पे दोनों इंटरसेक्ट करेगा उसी का आगे टेंथ में पढ़े हुए वही इसका मान हो जाता है दोनों समीकरण का। तो उम्मीद करते हैं बच्चों आज का जो ये वीडियो था काफ़ी यूजफुल रहा होगा और काफ़ी चीज़ों को समझेंगे। अगर जो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि ज़्यादा स्टूडेंट्स इसका बेनिफिट ले सकें। फिर मिलते हैं बच्चों अगली क्लास में, जब तक आप लोग घर पे सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।